नमस्कार, मैं हूं संजीव कुमार और आप देख रहे हैं Web Samachar. पूरे jharkhand में पंचायत चुनाव की सरगर्मी जैसी समाप्त हुई, नगर निकाय नगर परिषद चुनाव को लेकर निर्वाचन आयोग एक्टिव हो चुके हैं। आपको बता दें कि jharkhand में चौदह जिले ऐसे हैं जिनका जो नगर निकाय क्षेत्र हैं जिनका कार्यकाल वार्ड पार्षदों का दो हज़ार बीस में समाप्त हो चुका है और कई ऐसे जिले हैं जिन पार्षदों का कार्यकाल दो हज़ार तेईस में समाप्त होगा। बहरहाल अभी हम आए हुए हैं hazaribag और hazaribag में वार्ड नंबर पाँच है और यहाँ के जो parshad हैं Rekha singh हैं, हालांकि वो क्षेत्र में गए हैं, लोगों से रूबरू हो रहे हैं, तो हमसे जुड़े हैं उनके पति हैं rajeev singh हैं। उनसे जानते हैं कि आपके पत्नी का जो कार्यकाल है, जनता ने जब उनको पाँच वर्षों का समय दिया तो इस दौरान उन, उनके द्वारा क्या कुछ डेवलपमेंट यानी विकास का काम किया गया, कितने लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना, शौचालय, राशन कार्ड, पेंशन, सड़क, नली, गली सहित इस वार्ड को ऐतिहासिक बनाने के लिए क्या कुछ आपने काम किया है और आगे की क्या रणनीति है, तमाम बिंदुओं पे बातचीत होगी और इसके साथ साथ कुछ पॉलिटिकल भी बातचीत होगा। पहले तो आपको राजीव जी Web Samachar में बहुत बहुत स्वागत करते हैं।
धन्यवाद आपका संजीव जी।
अच्छा, ये बताइए कि आपकी पत्नी जो है parshad, इन जो वर्तमान पाँच जो वर्ष है, इस पाँच वर्षों में क्या कुछ डेवलपमेंट यानी विकास का काम हुआ?
पहले तो मैं बताना चाहूँगा संजीव जी कि ये लगातार तीसरी बार इस क्षेत्र की जनप्रतिनिधि के रूप में रही हैं।
जी।
पिछले साढ़े चौदह साल के कार्यकाल में इन्होंने अपने वार्ड में अपना पूरा एफर्ट लगाया।
हम्म,
अभी आप हमारे वार्ड को देखेंगे तो यहाँ की मुख्य सड़कें लगभग में पूरी हो चुकी हैं, इक्की दुग्गी को छोड़कर।
हम्म, जी। हम्म,
आपने कहा कि वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन, राशन कार्ड, तो हमारे वार्ड के मैक्सिमम जितने भी लाभुक जो कि ज़रूरतमंद हैं उन लोगों का कंप्लीट हो चुका है।
हम्म, हम्म,
आज के समय में हमारे वार्ड में प्रधानमंत्री आवास योजना के लाभुक नहीं होने का, का सबसे बड़ा रीजन है कि हमारे यहाँ दो स्लम है।
हम्म,
आ, एक सरना टोला कहते हैं, दूसरा मरियम टोला कहते हैं। दोनों का दोनों जो है वो सरकारी भूभाग पर बना हुआ है।
हम्म,
तो इस प्रधानमंत्री आवास के लिए ये सबसे पहले ज़रूरी होता है कि आपका खुद का ज़मीन हो, तब सरकार उस पर आपको दो लाख पच्चीस हज़ार रुपया का अनुदान देती है।
जी।
तो चूंकि अपना ज़मीन नहीं होने के कारण ये हमारा दोनों स्लम जो है प्रधानमंत्री आवास योजना से वंचित है।
हम्म,
लेकिन फिर भी हमारे वार्ड में वैसे गरीब जिनका खुद का ज़मीन था लेकिन वो मकान बना पाने में खुद को सक्षम नहीं पा रहे थे, वैसे दस से बारह लोग ऐसे हैं जो कि अभी तक प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ ले चुके हैं और लगभग चार से पाँच और अभी इधर हाल के दिनों में अपना आवेदन को नगर निगम में दिए हैं, जिन लोगों का बन जाना है।
हम्म, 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 जी।
तो मैं रेखा जी के कार्यकाल को देख रहा हूँ, इनसे मैं तो व्यक्तिगत रूप से संतुष्ट हूँ, जनता भी यहाँ की संतुष्ट है।
हम्म। जी। जब मैं आपके पास आ रहा था कि आ, मतलब राजीव जी का घर कौन सा है, जो वार्ड parshad का घर कौन है, और इसके साथ साथ मैं कुछ लोगों से मैं बात कर रहा था, था कि उनके काम से आप लोग कितने संतुष्ट हैं, तो दस लोगों से अगर मैं बात कहूँ तो आठ लोगों ने कहा कि इस बार हम लोग भी परिवर्तन के मूड में नहीं हैं, लेकिन दो लोगों ने कहा कि आ, अपने लोगों को खास काम करते हैं, इस तरह का शिकायतें कुछ है।
संजीव जी, हमारे अपने कौन हैं?
जी।
मेरा मानना है ना कि आप वार्ड का राजनीति नहीं कर रहे हो, एक परिवार तैयार कर रहे हो।
जी।
पद चार दिनों का होता है और वार्ड में आपको जिंदगी भर रहना है।
हम्म। हम्म।
तो रिश्ते का मैं राजनीति करता हूं, वार्ड का राजनीति नहीं कर रहा।
हम्म।
और जहां तक मेरे अपने का बात है तो मेरे यहाँ अपने कहाँ, यहाँ तो सारे के सारे मेरे अपने हैं। और आज के समय में हर घर में रेखा जी एक जनप्रतिनिधि के रूप में, एक बेटी के रूप में, एक परिवार के सदस्य के रूप में, या मैं खुद को अगर मैं पाऊँ तो मैं हर एक परिवार में एक बेटा, चचा, भाई के रूप में उपस्थित हूँ। और ये जनता का प्यार हमारे लिए सबसे बड़ी ताकत है।
जी। अच्छा, ये बताइए कि इस वार्ड में आ, जो आपने तीन टर्म से जो आपने कहा कि तीन टर्म से हैं, तो ऐतिहासिक काम कौन सा हुआ है जो पूर्व में नहीं हुआ था, या यूँ कहें कि जब से देश आज़ाद हुआ जो डेवलपमेंट चाहिए था, हालांकि आपने कहा कि सड़कों का जीर्णोद्धार, सड़क नली गली जो आपने बनाने का काम किया, लेकिन आपके नज़र में कोई ऐसा काम जो लगे कि this is my best work in my life, जब तक मैं मेरा जीवन रहेगा रेखा जी का जो नाम रहेगा लोग याद करेंगे, कोई ऐसा काम?
जैसे आपने कहा कि सड़क नली गली, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि 2008 में जिस समय रेखा जी वार्ड 25 उसमें हुआ करता था का बागडोर ली, तो उसमें पूरे वार्ड की स्थिति रोड के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो काफ़ी जर्जर था।
हम्म।
मतलब लोगों के आवागमन में बरसात तो छोड़ दीजिए, आम दिनों में काफ़ी कठिनाई थी। एसपी कोठी से लेकर आपको कन्हरी तक, या कन्हरी से लेकर पावर स्टेशन तक, या एसपी कोठी से लेकर अगर आ जाएं आप सर्किट हाउस तक, तो सारी सड़कें मेरी जो जिसे लाइफ लाइन कहते हैं ख़त्म थी। आज के समय में जितनी भी लाइफ लाइन है, छोटी बड़ी गली कूचा में, चूंकि ये नया मतलब कि ऐसा नगर के किनारे बसा हुआ वार्ड है, तो नित प्रति यहाँ पर आबादी बढ़ता जा रहा है। तो वैसे स्थिति में यहाँ प्रत्येक दिन पोल की भी आवश्यकता है, सड़क की भी आवश्यकता है, लेकिन यहाँ पर मैक्सिमम रोड जो बना, तो उससे मैं काफ़ी हद तक संतुष्ट हूँ कि मैं अपने कार्यकाल में मैंने यहाँ सड़क, नाली की तो यहाँ पर ज़्यादा आवश्यकता है नहीं, लेकिन फिर भी जहाँ जहाँ नालियों की आवश्यकता थी वहाँ करवाया गया। पोल में लाइट की बात हो या सफाई व्यवस्था हो या यहाँ फिर सामुदायिक भवन की बात हो कहें या फिर यहाँ चौक सुंदरीकरण की बात कहें, मास्ट लाइट लगवाने की बात कहें, तो ओवरऑल मतलब इस जगह पर मैं रेखा जी को खरा पाता हूँ कि उन्होंने अपने पद के साथ न्याय किया और जनता के साथ कदम से कदम मिलाने का प्रयास किया।
जी, तो ये मैं मान सकता हूँ कि ये जब से पदभार संभाले तब से जितना भी सौंदर्यीकरण हुआ ये इनके लिए ऐतिहासिक काम हुआ।
बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, ये बताइए तो जिस तरह से आपने सौंदर्यीकरण करने का काम किया तो कई समस्याओं का भी सामना करना पड़ा होगा। हालांकि छोटे मोटे समस्याएं होते ही हैं, लेकिन इनके कार्यकाल में सबसे बड़ी समस्या क्या हुआ था जिसको आपको हैंडल करने में बहुत तरह मतलब बहुत तरह की जो है मशक्क़तों का सामना करना पड़ा और अंततः आपको सफलता मिला, कोई ऐसा काम?
ऐसा कभी भी स्थिति नहीं हुआ कि जिसके लिए सभी का सहयोग मिला।
सब लोगों का सहयोग मिला।
हम एक ही जगह खुद को बेबस पाते हैं, वो है निगम।
जी।
क्योंकि निगम एडमिनिस्ट्रेशन का सहयोग जब तक नहीं होगा तब तक आप विकास नहीं कर सकते हो।
नहीं कर पाएंगे।
जब तक यहाँ कार्यपालक पदाधिकारी का प्रभार था, तो कार्यपालक पदाधिकारी के समय में यह था कि उन लोगों के माध्यम से जनप्रतिनिधि को जो मान सम्मान और उनके छोटे बड़े वार्ड के समस्याओं का जो विवरणी होता था उसे सुना जाता था।
हम्म,
हालांकि मैं अभी तात्कालिक हमारी जो कार्यकारी नगर आयुक्त हैं, मैं उनके कार्यशैली से काफ़ी प्रभावित हूँ, इसलिए कि प्रेरणा दीक्षित ने निसंदेह ये बीच में जितने भी गैप थे माधवी मिश्रा जी के बाद उसको भरने का काम किया है और जनता के हर उस समस्या का समाधान करने का प्रयास किया है जिन जिसे हम लोगों के द्वारा उठाया गया।
हम्म, जी, तो कहीं ना कहीं सहयोग जो है अभी जो वर्तमान कार्यकारी है
उनका सहयोग हम लोगों के साथ है। और अभी मैं समझ रहा हूं कि आ, चुनाव के पूर्व तक जितने भी अधूरे कार्य हम लोगों के हैं, परसेंटेज उसमें हम लोग कामयाब होंगे।
कामयाब हो जाएंगे। अच्छी बताइए कि आ, तीसरी बार तो आ, मतलब जो parshad बने हैं, चौथे बार के आ, चौथे बार में अगर जनता आपको मतलब parshad के रूप में मतलब चयन कर लेता है, चुन लेते हैं, तो इस वार्ड को स्मार्ट वार्ड के रूप में कैसे डेवलप करने के लिए आपने रोड मैप तैयार कर रखा है?
स्मार्ट वार्ड बनाने के लिए मैं तो एक बार आपका आह्वान करूंगा कि आप हमारे वार्ड का एक बार भ्रमण करें और देखें कि हमारे वार्ड में स्मार्ट वार्ड बनाने लायक क्या कुछ है।
जी।
अभी के समय में जो भी मूलभूत समस्याएं हैं जनती, जनता की,
हाँ।
उसमें सड़क, नाली या नए जगह पर जो जहां पॉपुलेशन ग्रो कर रहा है उस जगह पर विद्युत व्यवस्था, इसके अलावा इस जनता इस जग, इस जगह पर मुझे नहीं लगता कि कुछ और नया करने का।
नहीं, डिजिटल देखिए आज का ज़माना डिजिटल हो गया है, हर जगह वाईफाई का समस्या हो ज़्यादा, हर एजुकेशन को लेकर के, लाइब्रेरी को लेकर के, मतलब बच्चे जो पढ़ने के लिए जाते हैं बहुत तरह की समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है। सरकारी स्कूल में जैसा कि आपने आ, कुछ समय हम लोग आपस में वार्तालाप कर रहे थे तो कुछ समस्या था स्कूलों को लेकर के जहाँ पे आपको मीटिंग में भी जाना है, तो इस तरह के अगर कुछ लाइब्रेरी का व्यवस्था हो या कुछ इस तरह का मतलब सौंदर्यीकरण को लेकर के, स्मार्ट सिटी बनाने को लेकर के।
जहां तक लाइब्रेरी की बात है ना, तो हजारीबाग में एक पहले एक लाइब्रेरी हुआ करता था रुक्मिणी भवन में।
जी।
सरकार जब उसे आज बचा नहीं पा रही है तो मुझे नहीं लगता है कि वो वार्डों में लाइब्रेरी की व्यवस्था करेगी। ये सारी प्रक्रिया जो है माननीय विधायक महोदय के माध्यम से हो सकती है, क्योंकि कैबिनेट में उन लोगों के द्वारा जो प्रस्ताव लिया जाता है उसे तेजी से किया जाता है। लेकिन जहां तक मैं समझता हूं कि हजारीबाग में जहां भी पूर्व से पुस्तकालय था, पहले तो उसे अपडेट करने की आवश्यकता है, उसे संजोने की आवश्यकता।
संजोने की जरूरत है जो अपडेट नहीं है।
हमारे वार्ड में अभी जैसे मैं मैंने आपको बताया कि माउंट फोर्ट स्कूल है, वहाँ पर ट्रैफिक को लेकर समस्या है, वहाँ के जो नागरिक हैं उन लोगों को आवागमन में कठिनाई है, जिसकी कल सूचना मुझे मिली वार्ड के जनता के द्वारा। मैंने तुरंत प्रिंसिपल साहब से बात किया। प्रिंसिपल साहब ने जितने भी वहाँ ट्रांसपोर्टर हैं जिनके द्वारा बच्चे आते हैं जाते हैं, उन सबों का एक बैठक आज रखा है और उनका भी वार्ड के साथ में परस्पर सहयोग रहता है। कोई भी अगर उस तरह का बात होता है तो वो एक बार परामर्श जरूर करते हैं कि इस तरह में क्या होना चाहिए अथवा नहीं होना चाहिए।
अच्छा, इस बार डिप्टी मेयर का जो पद होगा वो पार्षदों के बीच से होगा, चूँकि आपके आप जो आपकी पत्नी है rekha singh, इनको काम करने का बहुत ज़्यादा अनुभव हो गया है, जो लगातार तीन टर्म से हैं, तो क्या आप डिप्टी मेयर के लिए फाइट करेंगे?
वो तो समय
समय बताएगा।
कल परिसीमन क्या निर्धारित करता है, हमारा वार्ड महिला वार्ड होगा, पुरुष वार्ड होगा, ये उस पर निर्भर करता है। हमारे कुछ मित्र भी हैं जो लगातार तीन टर्म्स में हम लोग साथ में हैं,
हम्म,
उन लोगों के अंदर में भी एबिलिटी है।
हम्म।
तो ये भविष्य के गर्भ में है कि आगे क्या होगा, कैसे किया जाएगा,
हम्म। वो तो समय बता
इस पर किसी भी तरह का टीका टिप्पणी करना अभी से उचित नहीं होगा।
अभी करना। ये बताइए कि jharkhand के पूर्व राज्यपाल हैं द्रौपदी मुर्मू और पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं यशवंत सिन्हा जो hazaribag से आते हैं, दोनों राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार हैं, क्या लग रहा है आपको?
द्रौपदी मुर्मू जी jharkhand की राज्यपाल रह चुकी हैं और उनका कार्यकाल jharkhand का एक स्वर्णिम काल है।
हम्म। हम्म।
निसंदेह वो हमारी राष्ट्रपति चयनित होंगी। यहाँ माननीय यशवंत सिन्हा जी भी प्रत्याशी हैं, जो कि पूर्व में हमारे hazaribag के सांसद भी रह चुके हैं।
हम्म। हम्म।
अभी वर्तमान में उनके पुत्र जयंत सिन्हा जी हमारे सांसद हैं।
हम्म।
उसके बावजूद भी जहाँ तक मैं जानता हूँ
हम्म।
कि यशवंत सिन्हा उस जगह तक नहीं पहुँच पाएंगे, उस रेस में वो काफ़ी पीछे हैं।
जी। पीछे है।
इसमें तो सांसद, विधायक, राज्यसभा के सांसद, एमएलसी वगैरह के माध्यम से चयन किया जाता है और उनका जो मैंडेट तैयार है वो निसंदेह द्रौपदी जी के साथ है।
हम्म। हम्म। जी।
द्रौपदी जी को हम लोग अग्रिम शुभकामनाएं देते हैं, क्योंकि उनसे काफ़ी उम्मीद है हज-, jharkhand की जनता को, क्योंकि हम लोगों ने उनके साथ में एक बार नहीं तीन से चार बार बैठक किया है उनके राज्यपाल के कार्यकाल में, तो मैं उनसे विशेषकर काफ़ी प्रभावित हूँ और जानता हूँ कि उनके समय में भाजपा के नीतियों के साथ में या जनता के समस्या के साथ में वो कदम से कदम मिलाकर राष्ट्रपति पद के दायित्व का निर्वहन करेंगे।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। निर्वहन करेंगे। अच्छा, ये बताइए कि जब से jharkhand राज्य का गठन हुआ तब से कई मुख्यमंत्री आए और गए, बेहतर किसे मानते हैं आप काम के मामले में?
कार्य के मामले में तो मैं यही कहूँगा कि जब तक एनडीए का सरकार रहा,
हम्म, jharkhand में
विकास की गंगा बहती रही।
जी।
यूपीए की सरकार में या तो भ्रष्टाचार का को बढ़ावा मिला और नहीं तो कार्य में सुस्ती किया गया या पक्षपात किया गया कि जहां हमारे, अ, भाजपा के विधायक हैं उस जगह पर काम नहीं हो, अगर वही उनके घटक दल के, म, विधायक हों तो उस जगह पर मैक्सिमम सरकार के द्वारा काम करवाया जा रहा है।
हम्म। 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 जी। मतलब कहीं ना कहीं हम्म।
तो सरकार की नीतियों का मैं विरोध करता हूं,
हम्म।
क्योंकि म-, रघुवर जी के कार्यकाल में मैंने देखा कि माननीय विधायक मनीष जायसवाल जी उस समय भी वो, म-, यहाँ के विधायक थे और उनके समय में मैंने अपने क्षेत्र का मैक्सिमम विकास किया, वैसे कार्य को किया जिसे मैं मील का पत्थर समझता हूं।
हम्म। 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 जी।
तो यानी कह सकते हैं कि रघुवर सरकार में बेहतर काम हुआ।
बिल्कुल, उस समय आईएएस ब्यूरोक्रेट के आंखों में डर भी था, उग्रवादियों को भी डर था।
हम्म। हम्म।
आज तो पूरा का पूरा तंत्र बेलगाम है, उसे नंगे आंखों से सभी लोग देख रहे हैं।
जी सही बात है आप करें। अच्छा ये बताइए कि उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को लेकर क्या कहेंगे या अग्निपथ योजना है इसके बारे में क्या कहेंगे?
अग्निपथ योजना सरकार के द्वारा दी गई एक ऐसी योजना है जिसमें सरकार का फोकस नहीं, बल्कि ये जो योजना है कहीं ना कहीं सेना की ओर से तैयार की गई योजना है। उनका उद्देश्य यही था कि चार साल के कार्यकाल में आप रहो, लेकिन जब आप वहां पहुंचोगे तो आप ट्रेंड पर्सन होगे, एक सैनिक होगे। और आप जानते हो कि जो भी रिटायर्ड सैनिक होते हैं उन्हें जेल पर या किसी औद्योगिक जगहों पर या जिन्हें आवश्यकता होता है अंगरक्षक की, तो वे उन्हें रखते हैं। तो सरकार का कहना यह है कि चार चार साल के अवधि पर अगर मैं आपको रिटायरमेंट दे रहा हूं तो आपका रोजगार तो दूसरा जगह है और नेक्स्ट किसी को चांस भी मिल रहा है कि वो भी ट्रेंड होके उस जगह तक पहुंचे।
पहुंच सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ये बेहतर है।
लोगों की बेहतर है वैसे लोगों के लिए जो कहीं नहीं पहुंच सकते हैं, अगर उस जगह तक पहुंच सकें, उनके उनको जो भी लाभ मिले या जो एक्सपीरियंस मिले तो बहुत बड़ा अचीवमेंट है वो।
जी। जी। जी बताइए कि मानदेय को लेकर क्या लगता है, जिस तरह से एमपी एमएलए को मानदेय मिलता है, पार्षदों को नहीं मिलता है।
पार्षदों
एमपी एमएलए को जो है जितने लोग हैं उनको पेंशन की सुविधा, स्वास्थ्य लाभ की सुविधा, बहुत तरह की सुविधाएं मिलती हैं, लेकिन पार्षदों को नहीं मिलता है, इसके लिए क्या कहेंगे?
जहाँ तक के इसके संदर्भ में मैं यही कहूँगा कि 2008 के बोर्ड में जिस समय रेखा जी पहुंची थी तो jharkhand में उस समय सिफ्ते राजी होते थे राज्यपाल।
हम्म, हम्म,
उनके कार्यकाल में उस समय के तात्कालिक वर्तमान विधायक जो थे उनके अगुवाई में यहाँ का के वार्ड पार्षदों का एक आ, मंडल जो है सो जाकर मिला था राज्यपाल महोदय से और बोला था कि हम लोगों का भी बराबर खर्च होता है, चाहे वो मोबाइल खर्च हो, पेट्रोल खर्च हो, ऑफिस खर्च हो, तो उस रूप में अगर हम लोगों को भी अगर कुछ सरकार की ओर से अगर मानदेय मिलता अथवा वेतन मिलता तो काफ़ी हद तक अच्छा होता।
हम्म,
तो सिफ्ते राजी जी चूँकि उस समय राष्ट्रपति शासन था तो उन्हीं का सब कुछ था, तो उन्होंने पूरे jharkhand में ये घोषणा कर दी थी कि वार्ड पार्षदों को पाँच हज़ार रुपया, डिप्टी वाइस चेयरमैन जो होंगे उनको छः सात हज़ार और दस हज़ार रुपया संभव चेयरमैन को, इस तरह से मानदेय फिक्स हुआ था उस समय।
हम्म,
निगम के गठन के बाद ये मानदेय पार्षदों के लिए सात हज़ार हो गया है और नौ हज़ार और दस हज़ार ऐसे ही करके मेयर और डिप्टी मेयर का मानदेय है।
हम्म, हम्म,
किसी भी तरह का कोई पेंशन योजना नहीं है, किसी तरह का कोई हेल्थ स्कीम नहीं है।
हम्म,
और इसमें विशेषतया मुझे कोई टिप्पणी इसलिए भी नहीं करना है कि ये सरकार जब हमारे अधिकारों का अतिक्रमण कर रही है तो निचले जनप्रतिनिधि के पॉकेट पर वो कितना सजग होगी, आप उम्मीद कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। समय हाँ जो जो इस बार का जो एक्ट आया है उसमें तो ये भी सुनने के लिए आ रहा है कि जितना भी अगर आप आवाज़ उठाते हैं अपने वार्ड के डेवलपमेंट के लिए, विकास के लिए, तो अगर आयुक्त होंगे उनको पसंद नहीं पड़ेगा तो बहुत तरह की जो है कार्रवाई भी हो सकता है।
देखिए, एक्ट में तो बहुत कुछ है, लेकिन जब आप काम करते हो, जैसे स, आ, मैं एक उदाहरण देता हूं कि सपोज मान लो कि आप किसी पदाधिकारी के पास गए किसी जनता के समस्या को लेकर, वहां आप वोकल होते हो, उसे बुरा लगता है तो वो भी चाहे तो आप पर केस करता ही है।
हम्म, हम्म, हम्म,
लोकतंत्र है, लोकतंत्र में लोग अपने पद का उपयोग भी करते हैं, दुरुपयोग भी करते हैं,
हम्म,
लेकिन जनता के कार्यों के लिए अगर मैं बढ़ रहा हूं तो जनता के लिए बढ़ूंगा, चाहे उसके लिए ब्यूरोक्रेसी कितना भी हावी होने का प्रयास करे, उससे हार नहीं मानी जाएगी।
हम्म, हाँ नहीं तो आपने सुना कि जिस तरह से वार्ड parshad प्रतिनिधि हैं Rekha singh के जो पति हैं rajeev singh, इन्होंने क्या कुछ कहा और ये भाजपा पार्टी से भी जुड़े हुए हैं। तो इनका कहना है कि इस वार्ड के डेवलपमेंट के लिए, विकास के लिए जनता ने जब चहुमुखी मौका दिया है तो मैंने हर स्तर पर डेवलपमेंट करने का काम किया है, चाहे वो वृद्धा पेंशन का हो, आवास की बात हो या सड़क नाली गली की बात हो। इस पंच वार्ड को मॉडर्न पंचायत मॉडर्न वार्ड के रूप में डेवलप करने की बात हो, मैंने हर स्तर हर स्तर पे काम किया है और आगे भी अगर जनता का स्नेह प्यार मिला तो मैं डेवलपमेंट यानी विकास का मैं काम करता रहूँगा। और राष्ट्रपति चुनाव को लेकर इन्होंने कहा कि दलित समाज से आते हैं, आदिवासी समाज से आते हैं, द्रौपदी मुर्मू हैं और वो jharkhand में कम से कम छः वर्षों तक राज्यपाल के पद पर रह करके काम किए हैं, तो उनके काम को ये बखूबी देखे हैं, जाने हैं, समझे हैं। तो इनका कहना है कि हंड्रेड परसेंट और इन्होंने अग्रणी मतलब पहले से ही उनको जो है बधाई दे दिए हैं कि आप इस बार राष्ट्रपति बनने वाली हैं और आदिवासियों का आपसे बहुत उम्मीद है, चूँकि आप काम करते हैं, ईमानदारी से काम करते हैं, तो लोगों का आपसे उम्मीद है कि आप बेहतर काम करेंगे। तो बहरहाल चलते हैं दूसरे parshad के पास, उनसे जानते हैं कि उनके द्वारा क्या कुछ डेवलपमेंट यानी विकास का काम किया गया है। तमाम बिंदु पे मैं उनसे भी बातचीत करता हूँ। Web Samachar में समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, आपके टीम को भी धन्यवाद।
अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन पर दबाए ताकि हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू हो सके। बहुत बहुत शुक्रिया।